हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सर्वेइंग के कुछ बेसिक पॉइंट्स तो डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं और चाप्टर वन भी हम इसे कह सकते हैं ओर्वियू में हम देखेंगे डेफिनेशन तो डेफिनेशन दी गई है इस अर्ट और साइंस अफ डिटर्माइनिंग रिलेटिव पोजिशन सव डिफरेंट अब्जेक्ट्स अन और बिलोव दिसर्फेस अफ अर्थ बाद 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 लिनेर मेजरमेंट अंगलर मेजरमेंट यूज करके हम दो पॉइंट में से डिस्टंस कितना है और रिलेटिव पोजिशन दोनों पॉइंट की पता कर सकते हैं और वो हमें मैप के मैप बना के रेकॉर्ड करना है यहाँ पर अब्जेक्ट ऑफ सर्वेंग हम देखेंगे अब्जेक्ट अब सर्वेंग इस टु फाइंड पॉजिशन फाइंड करनी है जैसे कि अगर मैं आपको पूछू आपके घर से आपके ओपिस तक का डिस्टंस या फिर आपके कॉलिज तक का डिस्टंस कितना है तो आप बोलेंगे किलोमेटर दो किलोमेटर दोस्तों यह डिटर्माइन कैसे किया तो यह सर्वेंग करके डि इस्ट्रिबिशन वाटर पाइपलाइन का काम हो हर एक जगा पे हमें सर्वे पहले करना पड़ता है उसके बाद ही हम कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करते हैं और अब्जेक्ट ऑफ सर्वेंगे इस तो फाइंड रिलेटिव पोजिशन आपके लिखे गए हैं वो हर एक सर्वें में पहले सर्वें में फॉलो किये जाते हैं और हर एक कंट्री में फॉलो किये जाते हैं ना किस बल की सिर्फ हमारे कंट्री में यह जो दो प्रिंसिपल है वो फॉलो नहीं की गए तो सर्वें कभी करेक्ट नहीं हो सकता इसलिए सर्वें का प्रिंसिपल हम देखते हैं टू पूरे एरिया को छोटे-छोटे एरिया में डिवाइड करो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा सकता हूँ दोस्तों explain करने के लिए मैं यहाँ पर आपको दिखाता हुआ दिया यहाँ पर देखें दोस्तों work from hole to the part का मतलब क्या है दोस्तों यहाँ पर देखें इस सेड में work from hole to the part यह किसी टाउन का टाउन है यहाँ पर यह टाउन और यह टाउन के boundary points से और इस टाउन का हमें survey करना है तो फिर पहले हमें पूरा यह वर्क from hole यह पहले वोल टाउन कवर करना है उसके boundary finds identify करने है फिर हम इसको चोटे-चोटे parts में divide करके हम उसका survey करना start कर देंगे दोस्तों यह है इसका meaning और दोस्तों वहाँ from work to the part because इसमें error accumulation नहीं होता error यहाँ पर बढ़ते नहीं क्योंकि यहाँ पर एक side का measurement see here boundary point के बज़े से दो यह boundary point पहले mark की गई है और उसका measurement लिए जाता है इसलिए इसमें cross check भी हो जाता है और जी हाँ दोस्तों दो बार तीन बार यह lines का measurement होता है इसलिए work from whole to the part यह principle हर एक survey में follow किया जाते और दूसरा principle हम देखेंगे यहाँ पर to locate a new point by at least two measurement दोस्तों at least का मतलब है कम से कम कम से कम दो reading लेने पड़ते हैं दो linear measurement दो angular measurement या फिर एक linear और एक angular measurement एसे करके नया point की position हमें fix करने हैं कम से कम एक कम से कम दो reading से यहाँ पर फिर से मैं explain करता हूँ अगर मैंने यह बताया आपको यहाँ पर aint by point से being part से दो मिटर के दूरी पर है दो मिटर के दूरी पर फिर ऐसे मिजे कितने points मिलेंगے 2 मिटर के दूरी पर दो मिटर दो मिटर दो मिटर यहाँ पर werde infinites points मिलेंगे. दो gras के दुरीव, यह भी 2 मिटर है, इसलिए दोसतों और एक measurement मैंने यहां से लिया आगर C point से 3m पर. मैंने यहां से लियression C point से 3m, B point से 2m. ऐसा एक C point होता है इसलिए दोसतों हमें यह principal भी याद में रखना है to locate a new point by at least two measurements principle general principle याद में रखिए कोई भी सर्वे होगा और कही पे भी आप सर्वे कर रहे हो ये दोनों principle फॉलो नहीं हुए तो आपका map कभी भी सही नहीं बन सकता आपके map में error आएंगे इसलिए दोस्तों और आपके confusion बढ़ते रहेंगे इसलिए दो principle general हर एक सर्वे में follow किये जाते है to work from whole to the part and to locate a new point by at least two measurements और उसके बाद principle के बाद हम जाएंगे uses of surveying दोस्तों वैसे तो बहुत सारे uses है यहाँ पर मैं सभी cover नहीं कर सकता इसलिए जो भी यहाँ पर main uses यहाँ पर दिये गए है वो देखते है तो पहला use दिया गया है to prepare topographical map topographical map बनाने के लिए survey के knowledge होना जरूरी है surveying के skills हमें आने चाहिए दोस्तों देखते है topographical map का use किसलिए किया जाते है topographical map में hills, valleys, दरिया, जो जो है पहाड, नदिया, villages, towns, जंगल वो जो country में है जिस देश का topographical map होगा उस देश में कहाँ पर पहाड है कहाँ पर दरिया है, नदिया है टाउन्स कौन कौन से वो सब topographical map में दिखाया जाता है आप लोग net पर सर्च कर सकते है topographical map of India, topographical map of England आप लोग देख सकते हो और उसका scale भी चेक कीजिए दोस्तो next to prepare cadastral map now cadastral map का use कहाँ पर कहाँ आ जाता है cadastral map का use use private properties, houses उसके जो plots है, वो सब दिखाने के लिए आजकल हम देखते है plotting यहाँ पर शुरू है plotting वहाँ पर शुरू है तो फिर दोस्तो वह cadastral map पे plotting दिखाए जाते है private properties जो होते है उसके लिए cadastral map बनाना ज़रूरी है next to prepare an engineering map engineering map का दोस्तो use engineering projects में होता है road project, railway project, irrigation project, dam project उसके लिए engineering map बनाने एक लिए भी surveying का use करना पड़ता है surveying का knowledge होना ज़रूरी है surveying का knowledge से हम next use देखेंगे surveying का use क्या है to prepare control map control map का use दोस्तो dam की site selection के लिए road construction की site selection के लिए railway के site के लिए railway की site से लिख करने है उसके लिए control map का use किया जाता है next to prepare geological map geological map से हमें उस area के underground कौन कौन से resources से से कौन से टाइप का वहाँ पर रॉक है it is ignisius rock, sedimentary rock, metamorphic rock और जो हम आजकल देखते हैं जो tiles है जो building में यूज किये जाते हैं marble है, granite है, kitchen में यूज किये जाने वाला वो सब हमें geological map से पता चलता है कि से रहा में कौन से टाइप का rock प्रेजेंट है दोस्तों ये था और एक यूज देखते है to prepare archaeological map archaeological map से हमें पता चलता है historically important places for example अभी पुने में कौन कौन से फोर्ड से शिरुनेरी है, then सिहांगड है पिर वो जो archaeological map होता है उसमें archaeological map shows ancient places, historical places जो भी पुरान जमाने में जहां पर कुछ घटनाय हुई थी वो सब दिखाया जाता है archaeological और जहां पर उसके कुछ आउशेश भी बाखिये है वो archaeological map में दिखाया जाते है और इसके लिए फिर survey करना ज़रूरी है next अब आगे बढ़ेंगे हम इस chapter में classification of surveying major classification is plain surveying and geodetic surveying now geodetic surveying क्या है और plain surveying क्या है यह हम देखते है दोस्तों plain surveying में curvature of earth is not considered यानि हमारे earth का shape spiroidal है हमारी earth spiroidal shape of our earth is spiroidal in nature now what do you mean by spiroidal यहाँ पर देखिए it is not exactly spherical it is like this shape of our earth is spiroidal in nature तो फिर दोस्तों इसलिए जब हम छोटे एर्या में काम करते है तो plain surveying follow करना पड़ता है अब जब area ज़्यादा होता है तब earth का surface consider करना ज़रूरी होता है क्योंकि आब earth का surface नहीं consider करेंगे तो दोस्तों error आ सकते है इसलिए दोस्तों spiroidal shape of our earth is considered in geodetic survey and spiroidal shape of our earth is neglected in plain surveying that is the first point curvature of the earth surface curvature of the earth surface is neglected in plain surveying curvature consider नहीं की जाती क्योंकि इसका काम यहाँ पर दिया गया है small area पर जब survey किया जाता है small area पर काम कर प्रोजेक्ट है यहाँ पर दिखाई दी गए है यह straight line consider किया जाती नेक्स्ट triangle is also considered as plain triangle and angles of triangle are considered as plain angles next area is less than 250 km2 यह सब हो गया plane surveying plane surveying तब ही किया जाता है जब area area चोटा है area is less than 250 km2 यहाँ पर clear ली दिया गया है जब area इससे चोटा है तब plane surveying के principles हमें follow करना है line considered, straight consider करनी है triangle भी अगर consider करना है वो straight triangle consider करना है curvature earth surface का बिल्कुल भी consider नहीं करना है दोस्तों उसके बाद जाएंगे geodatic survey में दोस्तों यहाँ पर हम clearly comparison देख सकते हैं यह है plane surveying जहाँ पर triangle plane है और यह है geodatic survey नहीं geodatic survey में हम देखेंगे curvature of the earth is considered first point जहाँ पर curvature of earth is neglected plane surveying geodatic survey curvature of earth is considered conducted over a large area large area it is conducted over a small area छोटे अरिया पर plane surveying area जब छोटा है तो plane surveying follow करना है area जब बड़ा है तो हमें geodatic surveying के principles geodatic survey के techniques use करना है next line joining any two points here it is considered as curved line line joining two points यहाँ पर दिखाई दिया गया है because यहाँ पर curvature consider किया जाता है area is area is large next triangle formed by any three joining any three points it is spherical triangle and angles of this triangles are also spherical angles यहाँ पर हम sketch में देख सकते हैं इस प्रकार के triangles इस प्रकार के angles geodatic survey में आते हैं और यहाँ पर देखते है area is more than 250 km square area is more than this value then follow geodatic surveying principle geodatic surveying techniques दोस्तों उसके आगे हम जाएंगे अभी क्या है यह तो था surveying का major classification plane surveying and geodatic surveying अभी और कौन-कौन से method है classification के वो अब हम देखेंगे तो फिर classification based on instruments classification based on instrument chain surveying compass survey plane table survey theodalite survey tachometric survey photographic survey total session survey तो यह होगे classification based on instrument कौन सा instrument यूज के है तो वो उसका type हो गया है next classification based on objective now why we are conducting survey survey क्यों कर रहे जैसे कि geological survey geological underground resources ढूनने के लिए underground resources पता करने के लिए जो किया जाता है next archaeological survey हमने देखा है to study historical places archaeological survey is conducted then military survey for military operations military survey is conducted cadastral survey to define the private properties boundaries of various states cadastral survey is important the next classification based on field type कहा पर हम survey कर रहे है जमीन पर कर रहे है तो उससे land survey कहेंगे अगर हम पानी में कर रहे है समुंदर में कर रहे है तो उसको marine survey कहेंगे अगर हम space में काम कर रहे है तो उसको astronomical survey कहा जाता है जी हां दोस्तों तो यह था हमारा overview of first surveying overview of first unit of surveying नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले है linear measurements and types of tape दोस्तों नेक्स्ट वीडियो देखना भी मत भूलेगा और जी हां दोस्तों चैनल share subscribe और like करना मत भूलेगा और जी हां दोस्तों अगर आपकी कुछ suggestions है वो भी आप share करना मत भूलेगा हुआ करते हैं लूले हमाज मत्मस्ट टूलेग mówią प्रूले हम भी मत दोस्तों छूलेगा हम उँदियो जा उएंगा